नमस्कार, स्वागत है आपका India News Sports में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। आज मैं आपके साथ मौजूद हूं Cheteshwar Pujara के द्वारा कही, कही गई एक बात को लेकर। आपको बता दें, हाल ही में England और न्यूजीलैंड का टेस्ट सीरीज खत्म हुई है, जिसमें न्यूजीलैंड ने पहला, न्यूजीलैंड ने आईसीसी test ranking में पहला पायदान भी हासिल कर लिया है। Cheteshwar Pujara ने इस पर अपनी बात कही है। उन्होंने अपनी बात इसलिए कही है क्योंकि जल्द, बहुत जल्द, यानी 18 जून से ही इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में टेस्ट सीरीज शुरू होने वाली है, फाइनल टेस्ट शुरू होने वाला है। और ऐसे में ये बहुत अहम हो जाता है कि जो एक बहुत ही जाने माने बैट्समैन है उनकी तरफ से एक प्रतिक्रिया आई है। प्रतिक्रिया ये आई है कि Cheteshwar Pujara ने कहा है कि अब जो न्यूजीलैंड की टीम है उसका पहले रैंक पर पहुंच जाना थोड़ा कहीं ना कहीं जो है वो England इंडिया की टीम के ऊपर दबाव ज़रूर बनाएगा, लेकिन इंडिया के ऊपर दबाव बनने के बावजूद इंडियन टीम पूरी तरीके से तैयार है। इससे पहले प्रैक्टिस मैच होगा और फिर इंडियन टीम जो है वो पूरे दमखम के साथ उतरेगी मैदान में। ये मैच बहुत अहम हो जाएगा। लेकिन आपको बता दें कि न्यूजीलैंड की टीम ने जब England की टीम को हराया तो ये 1999 के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि न्यूजीलैंड की टीम ने England की टीम को test match में हराया है। तो न्यूजीलैंड की टीम का जो मनोबल है वो अपने आप में बढ़ जाता है। पहली रैंक पे पहुंच गई है न्यूजीलैंड की टीम और दूसरा ये कि England की टीम को हरा कर आई है, तो मनोबल उनका जाहिर सी बात है ऊपर होगा। Cheteshwar Pujara ने अपनी बात जरूर रखी है, लेकिन उन्होंने ये भी बात कही है कि इंडियन टीम भी पूरे दमखम के साथ उतरेगी, पूरी तैयारी के साथ उतरेगी। तो इंडियन फैंस जो हैं वो पूरी तरीके से तैयार रहें क्योंकि बहुत जल्द इंडियन टीम की तरफ से एक बहुत अच्छा test match जो है वो देखने को मिलेगा। और आपको क्या लगता है, क्या कुछ न्यूजीलैंड की टीम के, क्या इंडियन टीम की तरफ से न्यूजीलैंड की टीम के ऊपर कोई प्रेशर होगा या किस तरीके का प्रेशर इंडियन टीम झेलेगी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए आपकी क्या राय है। फिलहाल इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।